नमस्कार दोस्तों, आज इस video में हम लोग सीखेंगे दो गो एनो पुश बटन दे के किस तरह crane का कंट्रोलिंग कनेक्शन करना है। मैं आज आप लोगों को बताऊंगा। ईओटी ओवरहेड crane में जो हमारा एक्जुलरी हॉस्ट रहता है, एक्जुलरी हॉस्ट के लिए एक पैनल रहता है, तो एक्जुलरी हॉस्ट का पैनल का वायरिंग किस तरह करना है मैं आज इस video में आप लोगों को दो गो जो एनो पुश बटन है, दो गो एनो पुश बटन से पूरा crane का कंट्रोलिंग कनेक्शन आप लोगों को बता रहा हूँ। दोस्तों ये तो मैं एक्जुलरी हॉस्ट का पैनल बनाया हूँ, सेम टू सेम आप एलटी का पैनल, मेन हॉस्ट का पैनल और सिटी का पैनल भी बना सकते हैं, कुछ दिक्कत नहीं है। लेकिन कनेक्शन मैं जिस तरह बता रहा हूँ इसी तरह आपको कनेक्शन करना है। दोस्तों सबसे पहले न्यूट्रल का कनेक्शन जान लेते हैं। न्यूट्रल का कनेक्शन सबसे पहले हमारा एमसीबी में आया। एमसीबी में आने के बाद आपका लॉटरी लिमिट स्विच में आया। तो दो गो एनसी किट रहता है, जब तक हमारा ये एनसी बना रहेगा तब तक हमारा रिवर्स और फॉरवर्ड का ए टू पॉइंट में न्यूट्रल सप्लाई आएगा। जब ये एनओ हो जाएगा तब हमारा ए टू में न्यूट्रल सप्लाई नहीं आएगा। इसी तरह दोस्तों कनेक्शन रहता है न्यूट्रल का। जो हमारा रिवर्स साइड होता है, रिवर्स साइड में हमारा दो लिमिट स्विच रहता है, एक लॉटरी लिमिट स्विच और एक ग्रेविटी लिमिट स्विच, जिसको हम लोग वाइट लिमिट स्विच भी बोलते हैं। तो सबसे पहले न्यूट्रल सप्लाई आपका लॉटरी लिमिट स्विच में आया, लॉटरी लिमिट स्विच का एनसी पॉइंट में आया। एनसी पॉइंट में आने के बाद आपका जो ग्रेविटी लिमिट स्विच का एनसी पॉइंट है, एनसी पॉइंट हो के आपका रिवर्स का जो ए टू पॉइंट है, ए टू में हम लोग को कनेक्शन देना पड़ता है न्यूट्रल का। फॉरवर्ड साइड में दोस्तों जो लॉटरी लिमिट स्विच रहता है, लॉटरी लिमिट स्विच का जो एनसी पॉइंट है, एनसी पॉइंट से आपका फॉरवर्ड का जो ए टू पॉइंट है, ए टू में हम लोगों को न्यूट्रल सप्लाई देना पड़ता है। बाकी जो आपका टाइमर वन, तो टाइमर वन हमारा ऑन रिले टाइमर है और रेजिस्टेंस के लिए एक कॉन्टेक्टर है और दो के लिए एक है और तीन के लिए एक है और तीन गो टाइमर है। तीनों टाइमर हमारा ऑन रिले टाइमर है। दोस्तों जितना सारा ए टू है, ए टू में हमको न्यूट्रल कनेक्शन देना है, चाहे आपका लिमिट को काट करके देना पड़े या डायरेक्ट देना पड़े। हम लोग जानते हैं कोई भी पावर कॉन्टेक्टर रहता है तो पावर कॉन्टेक्टर में ए टू में हम लोगों को न्यूट्रल सप्लाई देना पड़ता है। अभी फेज के कनेक्शन के बारे में जान लेते हैं। फेज हमारा सबसे पहले एमसीबी में आया और एमसीबी में आने के बाद थर्मल ओवरलोड रिले में आया। थर्मल ओवरलोड रिले में जो 95 और 96 एनसी पॉइंट है, एनसी पॉइंट में आया। एनसी पॉइंट में आने के बाद आपका जो हमारा रिवर्स और फॉरवर्ड का जो एनो पुश बटन है, एनओ पुश बटन में आया, किस तरह आया, जब तक हमारा ये थर्मल ओवरलोड रिले एनसी बना रहेगा तभी तक ये पूरा कंट्रोलिंग सप्लाई काम करेगा। जब ये ट्रिप हो जाएगा या एनओ हो जाएगा तब हमारा टोटली कंट्रोल सप्लाई काम नहीं करेगा। तो थर्मल ओवरलोड रिले से एक वायर आउट होने के बाद जो हमारा ऑन पुश बटन है, जो हम रिवर्स साइड के लिए लगाए हैं और एक फॉरवर्ड साइड के लिए है, तो इसको हम लोग तो एनओ पुश बटन बोलते हैं। तो इन में कनेक्शन हुआ, इन में कनेक्शन होने के बाद एक वायर लेके आपका दूसरा जो फॉरवर्ड साइड है उसका जो एनओ पुश बटन है, एनओ पुश बटन में कनेक्शन हुआ। तो जो हमारा 110 वोल्ट सप्लाई है ये हमारा सीधा आ जाता है। ये जो रिवर्स और फॉरवर्ड पावर कॉन्टैक्टर है, पावर कॉन्टैक्टर का एनओ पॉइंट में, एनओ पॉइंट में कंटिन्यू आपको 110 वोल्ट सप्लाई रहता है और आपको देना भी पड़ेगा, तब ये सर्किट आपका ठीक से काम करेगा, नहीं तो गलत हो जाएगा। दोस्तों अभी रिवर्स साइड आपका किस तरह काम करेगा, जो हमारा एनओ पुश बटन है इसको जब हम दबाएंगे तब हमारा एनसी होगा। एनसी होने के बाद हमारा जो ये फॉरवर्ड का कॉन्टैक्टर है, फॉरवर्ड का एनसी में इन होगा और एनसी से आउट हो जाएगा। आउट होने के बाद आपका रिवर्स कॉन्टैक्टर पकड़ेगा। फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर भी सेम होगा। फॉरवर्ड का जो एनओ पुश बटन हम दबाएंगे, दबाने के बाद आपका रिवर्स वाला एनसी में आएगा, रिवर्स वाला एनसी में आने के बाद आपका फॉरवर्ड वाला कॉन्टैक्टर पकड़ेगा। दोस्तों रिवर्स और फॉरवर्ड में एक इंटरलॉक इसलिए दिया हुआ रहता है, जब हमारा रिवर्स साइड कॉन्टैक्टर ऑपरेट होगा तब फॉरवर्ड नहीं चलेगा और जब फॉरवर्ड साइड का कॉन्टैक्टर ऑन होगा तब रिवर्स साइड का कॉन्टैक्टर चालू नहीं होगा, इसीलिए ये इंटरलॉक दिया हुआ रहता है। तो दोस्तों जब हम रिवर्स साइड चलाएंगे तो रिवर्स साइड का पावर कॉन्टैक्टर ऑन है, ऑन होने के बाद इसका जो एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट हमारा एनसी बन जाएगा। जब हमारा एनसी बनेगा, एनसी बनने के बाद आपकी ये जो टाइमर वन है, टाइमर वन सबसे पहले ऑन हो जाएगा। फॉरवर्ड साइड पे भी दोस्तों सेम टू सेम है। फॉरवर्ड का कॉन्टैक्टर जो जब ऑन होगा तब हमारा ये एनसी बनेगा और एनसी बनने के बाद आपका टाइमर वन में सप्लाई आ जाएगा। तो दोस्तों रिवर्स या फॉरवर्ड दोनों में से कोई भी, ये जो दोनों जो पावर कॉन्टैक्टर है, जब दोनों में से कोई भी पावर कॉन्टैक्टर आपका ऑन होगा तो इसका जो एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट एनसी बनेगा। तो एक वायर हमारा सीधा टाइमर वन में आएगा और एक वायर हमारा सीधा जो 110 वोल्ट सप्लाई है, जिस तरह हम लोग पहले क्या होता था मास्टर कंट्रोल में सप्लाई आ जाता था, इससे भी एक सप्लाई सीधा आ जाएगा 110 वोल्ट ऊपर में। और हर कनेक्शन के लिए timer resistance, timer two resistance two, timer three, सबका कनेक्शन इसी से होगा। मतलब जब तक हमारा रिवर्स कॉन्टैक्टर पकड़ा हुआ रहेगा तभी तक ये सिस्टम आपका काम करेगा, और जब ये एनओ छोड़ देगा तब आपका ये पूरा सिस्टम बंद हो जाएगा। तो ये किस तरह काम करता है, 110 वोल्ट सप्लाई मैं शुरू में बोला हूँ कि रिवर्स और फॉरवर्ड दोनों का एनओ पॉइंट में आपका दिया हुआ है। जब हमारा एनसी बना तो टाइमर वन पकड़ा। जब आपका टाइमर वन पकड़ेगा तब ये जो ऑन डिले टाइमर है, ऑन डिले टाइमर हमारा 0.2 सेकंड में सेटिंग है, तब ये जो टाइमर का एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट हमारा एनसी बनेगा। जब ये एनसी बनेगा तब हमारा रेजिस्टेंस का एक नंबर कॉन्टेक्टर पकड़ेगा। कितना देर के बाद पकड़ेगा दोस्तों, जब हम रिवर्स साइड का पुश बटन जो है इसको हम जब तक दबा के रखेंगे, अगर दो सेकंड के लिए दबा के रखेंगे तो दो सेकंड बाद हमारा टाइमर वन का जो एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट से रेजिस्टेंस वन पकड़ेगा। और रेजिस्टेंस वन जब हमारा कॉन्टेक्टर ऑन होगा तो रेजिस्टेंस वन कॉन्टेक्टर ऑन होने के बाद इसका जो एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट से आपका टाइमर टू पकड़ेगा। तो यहाँ से जो हमारा 110 वोल्ट सप्लाई आ रहा है, चाहे रिवर्स या फॉरवर्ड से 110 वोल्ट सप्लाई आने के बाद जो रेजिस्टेंस वन है, तो ये रेजिस्टेंस वन का जो एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट में 110 वोल्ट आ गया। आने के बाद आपका ये एनसी हो जाएगा। जब ये एनसी होगा तब हमारा टाइमर टू पकड़ेगा। और ये ऑन डिले टाइमर है, ऑन डिले टाइमर का जो एनओ पॉइंट है ये क्या होगा उस टाइम हमारा 0.3 सेकंड के बाद रेजिस्टेंस टू पकड़ेगा। जब आपका ये टाइमर टू का एनओ पॉइंट एनसी बनेगा तभी आपका रेजिस्टेंस टू काम करेगा। अगर ये पॉइंट आपका जो टाइमर टू का जो एनओ पॉइंट है ये अगर कोई कारण से ख़राब हो जाएगा तो आपका काम नहीं करेगा। जब हमारा रेजिस्टेंस का दो नंबर कॉन्टेक्टर ऑन होगा तो ये दो नंबर कॉन्टेक्टर का जो एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट से हमारा टाइमर तीन नंबर पकड़ेगा, जो हमारा ऑन डिले टाइमर है। 0.3 सेकंड जब हो जाएगा तब क्या होगा, टाइमर थ्री का जो एनओ पॉइंट है ये हमारा एनसी बन जाएगा। जब ये एनसी बनेगा तब हमारा रेजिस्टेंस का तीन नंबर कॉन्टेक्टर ऑन होगा। इसी तरह दोस्तों जो हम लोगों को रिमोट का crane होता है, रिमोट crane का कनेक्शन इसी तरह रहता है। बहुत ही सिंपल जैसा कनेक्शन बना हुआ रहता है और काम करने में भी कुछ दिक्कत नहीं होता है। कभी-कभी दोस्तों क्या होता है, ये तो डबल गडर crane का मैं कनेक्शन बताया हूँ। जो सिंगल गडर का crane रहता है, सिंगल गडर का crane में आपका रेजिस्टेंस और टाइमर नहीं रहता है, सिर्फ एक रिवर्स रहता है और एक फॉरवर्ड रहता है। और इंचिंग जैसा ही आपको कनेक्शन बनाना पड़ता है। जब आप रिवर्स या फॉरवर्ड साइड दबाइएगा तो फॉरवर्ड का कॉन्टेक्टर ऑन होगा, जब आप रिवर्स साइड दबाइएगा तो रिवर्स साइड का कॉन्टेक्टर ऑन होगा। और रिवर्स और फॉरवर्ड का सिर्फ एनसी पॉइंट जो है, एनसी पॉइंट से एक इंटरलॉक दिया हुआ रहता है। और ये जो पोर्शन है, मान लीजिएगा आपका यहाँ से लेके यहाँ तक इतना दूर पोर्शन आपका काम नहीं है, कुछ भी काम नहीं है। और उसमें दोस्तों स्लिप रिंग मोटर नहीं रहता है सिंगल गटर का crane में, आपका induction three phase induction motor रहता है और रिवर्स और फॉरवर्ड में काम करता है। लेकिन उसमें आपका लिमिट स्विच रहता है, थर्मल ओवरलोड रिले भी रहता है।
और पुश बटन से ही काम करता है। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक्स।